Welcome friends हमारे YouTube channel RK Nursing Academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है ये क्वेश्चन। तो आइए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। Superficial layer of skin is called as, त्वचा की सतही परत क्या कहलाती है, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, एपिडर्मिस कहलाती है। त्वचा की जो सतही परत है वो एपिडर्मिस कहलाती है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। The most superficial layer of skin is epidermis. त्वचा की जो सबसे बाहरी परत होती है, सतही परत होती है, वो एपिडर्मिस होती है। It's cover the inner layer dermis, और यह इसे डर्मिस की जो आंतरिक परत को कवर करती है। ये डर्मिस की आंतरिक परत को कवर करने का काम करती है। It comprises stratified squamous keratinized epithelium, इसमें स्तरीकृत स्क्वैमस केराटिनाइज्ड एपिथेलियम भी शामिल है। अगला क्वेश्चन है दो नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। The inner most layer of epidermis is called as, देखिए एपिडर्मिस की सबसे भीतरी परत क्या कहलाती है। भीतरी परत के बारे में पूछा जा रहा है कि एपिडर्मिस की सबसे भीतरी परत कौन सी है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। तो देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, जर्मिनेटिव। जो त्वचा की सबसे जो भीतरी परत होती है, इंटरनल लेयर्स होती है, वो आपकी जर्मिनेटिव है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। The in the inner most layer, सबसे भीतरी परत की बात की है। The inner most layer of epidermis is a germinative, ठीक है, जो इनर मोस्ट लेयर है एपिडर्मिस की वो जर्मिनेटिव है। And the outer most layer is known as corneum stratum, जो आपकी आउटर परत है, सबसे बाहरी परत है, वो कॉर्नियम स्ट्रेटम के रूप में उसे जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। Blood vessels are found in, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। रक्त वाहिकाएं किसमें पाई जाती हैं, blood vessels are found in. Option आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर दें। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, dermis layer. Option B right आपका डर्मिस लेयर। एक्सप्लेन देख लें। The skin has two layers epidermis, the skin has two layers epidermis and dermis. त्वचा में दो परतें होती हैं, एपिडर्मिस होती है और डर्मिस होती है। The epidermis is the outer most layer, जो आपकी एपिडर्मिस है वो आउटर मोस्ट लेयर है, सबसे बाहरी परत है। And contain no blood vessels or nerves endings, तो ये क्या करती है कि इसमें रक्त जो वाहिकाएं, इसमें कोई रक्त वाहिकाएं और तंत्रिका अंत नहीं होती है, ठीक है, एंडिंग्स, नर्व्स एंडिंग्स, जो तंत्रिका अंत नहीं होते हैं। अ, अगला पॉइंट है dermis is layer, dermis is deeper layer. Dermis एक गहरी परत है। Dermis is deeper layer which contains blood vessels, जिसमें रक्त वाहिकाएं होती हैं, लिम्फ वेसल्स लसिका वाहिकाएं होती हैं, स्वीट वेसल्स पसीने की ग्रंथियां होती हैं, एंड सेबेसियस ग्लैंड्स वसामय ग्रंथियां होती हैं, और hairs and sensory nerves endings बाल और संवेदी तंत्रिका अंत होते हैं। अगला क्वेश्चन है 4 नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। The colour of skin is affected by, त्वचा का रंग प्रभावित होता है, बताएं किससे प्रभावित होता है, त्वचा का जो रंग है वो किससे प्रभावित होता है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर, वेरी सिंपल क्वेश्चन है ये। The colour of skin is affected by, guess करें, देखिए जल्दी से आंसर दें क्या होगा। देखिए मेला ऑप्शन ए आपका मेलानिन है और ऑप्शन बी आपका लेवल ऑफ हीमोग्लोबिन सेचुरेशन और ऑप्शन सी है यहाँ पे level of bile pigment in blood. तो देखिए ऑप्शन, अ, डी राइट होगा यहाँ पे, ऑल ऑफ the above. जो त्वचा का रंग है ये तीनों से प्रभावित होता है, मेलानिन से भी और हीमोग्लोबिन सेचुरेशन से भी और level of bile pigment in blood. तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। The colour of skin is affected by main factor, the colour of skin is affected by main factor. जो त्वचा का रंग है मुख्य कारणों से प्रभावित होता है। The colour of skin is affected by main factors, ठीक है, जो त्वचा का रंग है वो कुछ मुख्य फैक्टरों से प्रभावित होता है, जैसे कि आपका the amount of pigment melanin, the amount of pigment melanin, वर्णक मेलानिन की जो मात्रा है is secreted from melanocyte cells in the epidermis, melanocytes in the epidermis, ठीक है। तो कह रहा है कि जो एपिडर्मिस में मेलानोसाइट्स कोशिकाओं से स्रावित होती है, वर्णक जो मेलानिन की मात्रा है वो एपिडर्मिस में मेलानोसाइट्स कोशिकाओं से स्रावित होती है। अब यहाँ पे आप आ जाओ level of H B saturation, ठीक है, haemoglobin saturation also affected skin colour. जो त्वचा का रंग है, जो एच बी हीमो, हीमोग्लोबिन संतृप्त इसे कहा जाता है, इसका स्तर त्वचा के रंग को भी प्रभावित करता है। वेन कह रहा है कि जब its level is high skin appears pink. जो जब इसका जो स्तर है उच्च होता है तो त्वचा गुलाबी दिखाई देती है। जब मतलब when its level is high skin appears pink and low level of HB hemoglobin saturation uh, causes uh, bluish discoloration of skin. कहने का मतलब कि जब इसका स्तर उच्च होता है तो त्वचा गुलाबी रंग की दिखाई देती है और जो हीमोग्लोबिन संतृप्ति का स्तर अगर निम्न होता है तो त्वचा नीलेपन का नीलेपन के कारण बनता है। ठीक है, त्वचा नीली दिखाई देती है। अब यहाँ पे आप अगला पॉइंट देख लें, increased level of bile pigment, increased level of bile pigment. ठीक है, तो यहाँ पे कहने का मतलब पित्त वर्णक का बढ़ा हुआ स्तर जो जो क्या कहते हैं increase level of bile pigment which may be find in various condition such as in obstructive jaundice and hepatitis etc leads yellowish skin. यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो पित्त वर्णक का बढ़ा हुआ स्तर है जो विभिन्न स्थितियों में जैसे प्रतिरोधी पीलिया और हेपेटाइटिस आदि में पाया जा सकता है और त्वचा के पीलेपन का कारण भी बनता है। ठीक है, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो वीडियो रोक कर भी इसे देख सकता है बाद में भी, और मैं क्योंकि मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में इसे ट्रांसलेट कर दिया है, तो जिसे प्रॉब्लम हो इंग्लिश समझने में वो आ, हिंदी से भी समझ सकता है। ठीक है, तो वीडियो रोक कर आप इसे देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, पाँच नंबर क्वेश्चन है, आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन नंबर फाइव है, most part of heat loss from the body occurs through the following organs. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। शरीर के अधिकांश ऊष्मा हानि निम्नलिखित अंग के माध्यम से होती है। किस अंग से शरीर की ऊष्मा हानि होती है, बताएं क्या होगा इसका right answer. The most part of heat loss from the body occurs through the following organs. Option आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, स्किन। ऑप्शन सी राइट है आपका स्किन। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। Heat loss from the body occurs through the skin. Heat loss, यहाँ पे कहा जा रहा है कि heat loss from the body occur through the skin, lungs, expired air, kidney, by urine and intestine. Uh, but most part of the heat loss from the body occurs through skin, body, uh, skin and only small amount is lost through lungs.
कहने का मतलब है कि शरीर में, शरीर से जो गर्मी का नुकसान त्वचा, फेफड़ों अर्थात जो निष्कासित वायु होती है, गुर्दे, मूत्र के माध्यम से यो और अंत में या सॉरी आंत में चेहरे के माध्यम से, यहाँ पे आपके क्या कहते हैं कि जो गुर्दे मूत्र के माध्यम से प्रभावित होते हैं, जैसे कि आंतें हो गए, चेहरे के माध्यम से भी, माध्यम से भी प्रभावित होता है। लेकिन शरीर, शरीर से गर्मी का जो अधिकांश नुकसान त्वचा के माध्यम से होता है। जो शरीर में गर्मी से अधिकांश जो नुकसान होते हैं वो त्वचा के माध्यम से ही होते हैं। किडनी एंड इंटेस्टाइन, ठीक है, त्वचा के और केवल थोड़ी मात्रा में फेफड़े और गुर्दे आंतों के माध्यम से नष्ट हो जाते हैं। Heat, heat is lost through skin by mechanism of evaporation, radiation, conduction and convection. जैसे कि वाष्पीकरण होता है, चालन और वहन के तंत्र द्वारा त्वचा के माध्यम से गर्मी खो जाती है। अगला क्वेश्चन है छः नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। स्वेट ग्लैंड और स्टिमुलेटेड when, पसीने की ग्रंथियां तब उत्तेजित होती हैं जब, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, स्वेट ग्लैंड्स और स्टिमुलेटेड when, option आपकी स्क्रीन पर है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। तो देखिए ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, body temperature increase, body temperature increases. जो पसीने की पसीने की ग्रंथियां होती हैं ये तब उत्तेजित होती हैं जब बॉडी टेम्परेचर बढ़ा हुआ होता है, ठीक है। Sweat glands are stimulated when, ठीक है, तो जो पसीने की ग्रंथियां तभी उत्तेजित होती हैं जब क्या होता है, टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। Sweat gland play important role, जो स्वेट ग्लैंड है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं in maintaining body temperature, body के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती हैं, ठीक है, महत्वपूर्ण रोल प्ले करती हैं। When body temperature, जब बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज है, जब बॉडी टेम्परेचर क्या होता है बढ़ा हुआ होता है, तो स्वेट ग्लैंड्स are stimulated, मतलब ये क्या करती हैं, तब ये क्या करती हैं कि पसीने को स्रावित करती हैं। When which reduce the body temperature and make it cool by evaporation. अगला पॉइंट है हमारा यहाँ पे देख लें, vasodilation of blood vessels of skin also cause heat loss from the body by increasing blood flow towards and, uh, arterioles and capillaries in the dermis, from uh, where heat, uh, heat is lost by radiation.
कहने का मतलब है कि त्वचा की जो रक्त वाहिकाएं होती हैं वैसोडिलेशन के कारण त्वचा में धमनियों और कोशिकाओं की कोशिकाओं की ओर जो रक्त प्रवाह होता है वो बढ़ जाता है और जहाँ से विकिरण, विकिरण के द्वारा क्या होता है कि गर्मी नष्ट हो जाती है। यहाँ पे heat, heat is lost by radiation, ठीक है, ये क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। अगला क्वेश्चन सात नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। Vasodilation of blood vessels of skin cause, त्वचा की रक्त वाहिकाओं का वैसोडिलेशन कारण है। गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, heat loss, option A right है यहाँ पे, vasodilation of blood vessels of skin cause heat loss. अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, एक्सप्लेन देख लें। Vasodilation of blood vessels lead to heat loss whereas vasoconstrictions cause heat production. रक्त वाहिकाओं के वैसोडिलेशन से गर्मी का नुकसान होता है जबकि वाहिका संकीर्णन से गर्मी पैदा होती है। When bodies heat production is decreased और temperature of environment is low, sympathetic nerves stimulated stimulates vasoconstrictions which in, induce heat production. जब शरीर में गर्मी का उत्पादन कम हो जाता है, जब शरीर में गर्मी का उत्पादन क्या होता है, कम हो जाता है, when bodies heat production is decreased और temperature of environment is low, जब शरीर में गर्मी का उत्पादन कम हो जाता है या फिर वातावरण का जो टेम्परेचर होता है वो कभी भी कम हो जाता है, तो क्या होता है कि सिंपैथेटिक सहानुभूति नर्व्स स्टिमुलेट्स, सहानुभूति जो तंत्रिकाएं होती हैं वाहिका संकीर्णन को उत्तेजित करती हैं, ठीक है, वैसोकॉन्स्ट्रिक्शंस विच इंड्यूस हीट प्रोडक्शन, ये क्या करती हैं, वाहिका संकीर्णन जो उत्ते वाहिका संकीर्णन संकीर्णन को उत्तेजित करती हैं और जब गर्मी उत्पादन को भी प्रेरित करती हैं, जो गर्मी का उत्पादन है उसको भी प्रेरित करने का ये लोग काम करती हैं। अगला पॉइंट है यहाँ पे vice vice versa, when heat production of body increase and temperature of body is raised, parasympathetic तो यहाँ पे क्या होता है कि इसके विपरीत जब शरीर में गर्मी का उत्पादन बढ़ता है और जब और शरीर का तापमान बढ़ता है तो क्या कहता है, पैरासिम्पैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक यहाँ पे stimula-, stimulation cause vasodilation which result in heat loss, radiation, conduction of and convection. तो यह क्या करती हैं कि, अ, उत्तेजना वैसोडिलेशन का कारण बनती है, जिसके जो आपके पैरा पैरासिम्पैथेटिक उत्तेजना एक वैसोडिलेशन का कारण बनती है, जिसके परिणाम स्वरूप विकिरण, चालन और संवहन के माध्यम से गर्मी खत्म हो जाती है। अगला क्वेश्चन है 8 नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। In following which is largest organ of body. तो देखिए तो सबको पता है कि, अ, निम्न में से शरीर का जो सबसे बड़ा अंग कौन सा है, largest organ, uh, organ of body, body का सबसे बड़ा अंग कौन सा है, तो ये तो सभी को पता है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी आपका राइट होगा, स्किन। ठीक है, तो यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। Skin is the largest organ of body. Skin, uh, body का सबसे बड़ा अंग है, लार्जेस्ट बॉडी का सबसे बड़ा अंग होता है। The skin has a greater surface, the skin has a greater surface, त्वचा का जो सतही क्षेत्रफल होता है वो बड़ा होता है, एरिया जो होता है surface area, and it completely covers the body, और यह स-, अ, मतलब पूरी तरह से बॉडी को कवर कर लेती है, ढक लेती है। अगला क्वेश्चन है 9 नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। Melanin responsible for skin colour is secreted in, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। 9 नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। त्वचा के रंग के लिए जिम्मेदार मेलानिन का स्राव कहाँ से होता है? जो मेलानिन होता है, जो मेलानिन का सिक्रेशन होता है वो कहाँ से स्रावित होता है, जो त्वचा के रंग के लिए जिम्मेदार है? तो देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, जर्मिनेटिव लेयर्स, जर्मिनेटिव लेयर्स से स्रावित होते हैं। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। The inner most layer of epidermis, the inner most layer of epidermis is germinative, जो आपकी जर्मिनेटिव है ये एपिडर्मिस से स्रावित होता है। Inner most layer of epidermis is germinative and the outer most layer is corneum stratum. Epidermis सबसे भीतरी परत अंकुरणशील होती है और सबसे जो बाहरी परत होती है वो कॉर्नियम स्ट्रेटम होती है। The melanin is secreted by melanocytes, जो मेलानिन को रोगाणु दो, अ, क्या कहते हैं, the melanin is secreted by melanocytes in the germinative layers. Melanin को रोगाणु परत में मेलानोसाइट्स, मेलानोसाइट्स के द्वारा स्रावित होता है, मेलानोसाइट्स के द्वारा स्रावित होता है। मेलानिन को रोगाणु परत में मेलानोसाइट्स के द्वारा स्रावित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका 10 नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। देखिए लास्ट क्वेश्चन है आपका 10 नंबर, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है।
The most important function of sweat glands is, पसीने की ग्रंथियों का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? बताएं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पसीने की ग्रंथियों का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? The most important function of sweat glands is, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, मेंटेनिंग बॉडी टेम्परेचर। ठीक है, देखिए बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम करती हैं जो आपकी स्वेट ग्लैंड्स होती हैं, पसीने की जो ग्रंथियां होती हैं ये बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करती हैं। अब यहाँ पे मेंटेन को मतलब मेंटेन बनाए रखती हैं। तो यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण फंक्शन है ये of sweat glands is maintaining body temperature within normal limit, maintaining water and electrolyte balance is the main function of kidneys. कहने का मतलब कि पसीने की ग्रंथियों का सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य है शरीर के तापमान को सामान्य बनाए रखना या सामान्य सीमा के भीतर बनाए रखना होता है। और जो इलेक्ट्रोलाइट होता है, इलेक्ट्रोलाइट संतुलन बनाए रखना गुर्दे का मुख्य कार्य होता है। इलेक्ट्रोलाइट संतुलन को बनाए रखना गुर्दे का मुख्य कार्य होता है।